बेसिक कॉन्सेप्ट ऑफ साइंस में आप सबका स्वागत है। आज का टॉपिक है बच्चों दूरी के बड़े मात्रक, practical units used for measuring large distance. जो व्यवहारिक मात्रक हैं दूरी के, बड़ी दूरी के जो मात्रक हैं उनका जो है हमने यहाँ पर जो है डिस्कशन करना है। इससे पहले बच्चों आपने अगर हमारी वीडियो देखी हो तो हमने दूरी के छोटे मात्रकों को आपको बताया। अब जो है बहुत बड़ी दूरी, अगर खगोलीय दूरी आपने जो है लानी है इसमें, तो एस्ट्रोनॉमिकल जो दूरी है उसका प्रयोग करना है। तो अब जो है आपके पास जो है बच्चों सबसे पहले आता है बच्चों पारसेक, सबसे बड़ा मात्रक हो जाएगा पारसेक, पारसेक। ठीक है बच्चों, आपको दिखाई दे रहा है सबसे पहले हो जाएगा पारसेक, S E C, parsec, ये सबसे बड़ा मात्रक हो जाएगा। और एक पारसेक जो होता है, एक पारसेक ये दूरी का मात्रक है, ध्यान रखना बच्चों। एक पारसेक जो होता है ये हो जाता है बच्चों three point zero eight, zero eight, लगभग three point zero eight into ten to power sixteen metre के बराबर। मूल मात्रकों के पदों में ही इसको लिखेंगे बच्चों। तो ये जो है खगोलीय दूरी नापने के काम आता है, बहुत बड़ी दूरी नाप-, नापने के, एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट भी इसको कहते हैं बच्चों। दूसरी यूनिट जो है जिसका बहुत ज़्यादा प्रयोग किया जाता है और ये बहुत ज़्यादा पूछा जाता है आपको कंपटीशन में कि प्रकाश वर्ष किस राशि का मात्रक है, अर्थात लाइट ईयर किस राशि का मात्रक है। ईयर दे के बच्चे कंफ्यूज करते हैं, वो समय कह देते हैं, लेकिन ये दूरी का मात्रक है। तो प्रकाश वर्ष बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है बच्चों, प्रकाश वर्ष, लाइट ईयर। अब सबसे पहले बच्चों आपको ये जानना है कि प्रकाश वर्ष क्या होता है। ठीक है, ये एक दूरी है। ठीक है बच्चों, प्रकाश द्वारा, प्रकाश द्वारा निर्वात में, निर्वात में एक वर्ष में, एक वर्ष में चली, ये देखो बच्चों, प्रकाश द्वारा निर्वात में वैक्यूम में एक वर्ष में चली गई दूरी है। ठीक है बच्चों, तो ये मैंने आपको बता दिया प्रकाश वर्ष किसे कहेंगे। प्रकाश द्वारा निर्वात में एक वर्ष में चली गई ये क्या है, दूरी है। ठीक है बच्चों, ठीक है। तो एक प्रकाश वर्ष बराबर, यहाँ पर मैं लिखूंगा एक प्रकाश वर्ष जो आता है बच्चों, ये आता है nine point four six into ten to power fifteen, लगभग बच्चों इतना आता है nine point four six seven या nine point four six into ten to power fifteen metre के बराबर ये प्रकाश वर्ष आता है। ठीक है बच्चों, अब जो है इसको हम कैसे निकालेंगे, इसको हम ये दूरी है तो एक सूत्र है बच्चों जो कि आप अब पढ़ेंगे या आपने कक्षा दस में पढ़ दिया होगा बच्चों कि समय बराबर, अगर समय बराबर निकालना, समय बराबर दूरी बटे चार। ठीक है बच्चों, तो यहाँ से क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो तो दूरी कितनी हो जाएगी बच्चों, दूरी बराबर समय गुणा गए, ये दिखाई दे रहा है बच्चों, गुणा चार, अर्थात distance is equal to time into speed. अब हम ये प्रकाश वर्ष दूरी है, कितनी दूर, एक वर्ष में चली गई दूरी, तो अब देखो मैं निकालूंगा, अगर निकालना चाहूं तो मैं निकाल सकता हूं बच्चों। एक प्रकाश वर्ष बराबर समय कितना है बच्चों, एक वर्ष, एक वर्ष में क्या है, ये चली गई दूरी है, तो एक वर्ष को हमने सेकंड में बदलना है, तो तीन सौ पैंसठ से एक बार चार होता है, एक बार चार को हम क्या लिखेंगे, टू फाइव, ये तो एक, ये तो एक वर्ष हो गया है। ठीक है बच्चों, इसमें एक वर्ष में कितने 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 दिन हो गए, तीन सौ पैंसठ सही एक बार चार महीने तीन सौ पैंसठ दशमलव, ये दिन हो गए बच्चों एक वर्ष में। ठीक है बच्चों, और एक दिन में कितने घंटे होते हैं, ये देखो चौबीस घंटे होते हैं, और एक घंटे में, एक घंटे में कितने मिनट होते हैं, साठ मिनट होते हैं। ये देखो बच्चों, हमने कहाँ तक जाना है, साठ सेकंड तक जाना है। ठीक है बच्चों, ये देखो बच्चों, ये तो हो गया है, ये, ये क्या हो गया बच्चों, समय। और चाल कितनी होती गुणा, चाल कितनी होती प्रकाश की बच्चों, आपको आना चाहिए तीन गुणा दस की घात आठ मीटर प्रति सेकंड होती है प्रकाश की चाल। ठीक है बच्चों, इतना मीटर प्रति सेकंड। ठीक है बच्चों, अगर आप इन सबको गुणा कर दें, अगर आप इन सबको गुणा कर, बच्चों यहाँ पर ये मैंने कन्वर्ट किया, आपको नहीं लिखना है, ये तीन सौ पैंसठ से एक बार चार दिन होते हैं, चौबीस घंटे होते हैं एक दिन में, और एक घंटे में साठ मिनट होते हैं, एक मिनट में साठ सेकंड हो, इसलिए मैंने सारा गुणा किया और ये चाल हो गया, ये चाल हो गया, और ये, ये तो चाल होगी इसकी, और ये यहाँ तक क्या हो गया, समय हो गया। अब मैं मल्टीप्लाई करूँगा तो लगभग लगभग जो है ये कितना है, नाइन पॉइंट फोर सिक्स या सेवन भी कह सकते हैं, टेन टू पावर फिफ्टीन मीटर के बराबर आएगा। तो बच्चों आपको सबसे पहले बच्चों मैंने बताया पारसेक, ये सबसे बड़ा हो गया three point zero eight into ten to sixteen metre मैंने यहाँ पर लिखा है बच्चों। उसके बाद दूसरा आ गया प्रकाश वर्ष, लाइट ईयर, प्रकाश द्वारा निर्वात में एक वर्ष में चली गई दूरी है, तो कितना आ गया बच्चों, nine point four six ten to power fifteen metre. ठीक है बच्चों, अब जो है बच्चों यहाँ पर जो है ये जो है बच्चों हमने जो है दूरी के छोटे और बड़े मात्रक बता दिए। अब एक प्रकाश वर्ष, एक प्रकाश वर्ष कितने के बराबर आए बच्चों, nine point four six into ten to power fifteen metre. ठीक है बच्चों, अब कोई कह दें आपको कि किलोमीटर में कितना होगा, अगर मीटर की जगह पर अगर हम किलोमीटर में ले लें इसको कि कितनी दूरी है ये, तो कैसे निकालेंगे बच्चों, इसको किलोमीटर में चेंज करना है तो इस प्रकार से चेंज करेंगे बच्चों। देखो एक किलोमीटर, एक किलोमीटर में एक हजार मीटर होते हैं, या एक मीटर में क्या होंगे, अरे ये बटे में इतने चला जाएगा बच्चों, तो एक मीटर में कितने किलोमीटर होंगे, एक बट्टे एक हजार मीटर, तो इसका मतलब एक हजार का भाग दे देंगे, तो एक प्रकाश वर्ष बराबर कितना आ जाएगा, nine point four six into ten to power fifteen और बाय वन थाउजेंड। वन थाउजेंड में, वन थाउजेंड में कितना, कितने पावर हैं बच्चों, nine point four six ten to power fifteen तो ये है, ये देखो बच्चों, और by ten to power three हो जाएगा, और ये तीन ऊपर जाके घट जाएगा, तो कितना रह जाएगा बच्चों, nine point four six into ten to power twelve क्या हो जाएगा, किलोमीटर। ठीक है, अगर आपको किलोमीटर में बदलना है तो बच्चों आपने Practical unit use for measuring large distance, अर्थात दूरी के बड़े मात्रक, व्यवहारिक मात्रक आपने पढ़े। पहला पढ़ा आपने पारसेक, दूसरा प्रकाश वर्ष, ये दूरी का मात्रक है, ध्यान रखना बच्चों। प्रकाश द्वारा निर्वात में वैक्यूम में एक वर्ष में कितनी दूरी तय की प्रकाश ने, और वो हमने निकाल दिया है। वो कितना हो गया बच्चों, nine point four six in ten to power fifteen metre. बहुत बहुत धन्यवाद बच्चों।